नेविल गोडार्ड कहते हैं कि आपकी धारणा भले ही झूठी है, यदि आप उस पर बने रहते हैं तो ये भौतिक दुनिया में वास्तविक हो जाएगी। जिसका अर्थ है कि जब आप मानते हैं कि कुछ वास्तविक है तो यह तुरंत वास्तविक नहीं हो जाता है। जिसकी आप कल्पना कर रहे हैं ठीक इस समय आपकी भौतिक वास्तविकता नहीं है। किसी ने नहीं कहा है कि आप जो कल्पना करते हैं वह भौतिक दुनिया में वास्तविक है। इस वीडियो में मैं आपको समझाने जा रहा हूँ नेविल गोडार्ड की एक टेक्निक जिसमें आप सीखेंगे कि किसी भी इच्छा को बहुत कम समय में कैसे मैनिफेस्ट कर सकते हैं। आप ये सोचते हैं कि सब इच्छाएं एक लाइनर मेथड से मैनिफेस्ट हो जाती हैं। लाइनर मेथड जैसे कि मान लें कि आप मिलीनियर बनना चाहते हैं तो आपको लगता है कि मुझे एक नौकरी ढूंढनी होगी या कोई बिजनेस करना होगा, जो एक कदम है आपकी इच्छा को पूरा करने के लिए। और फिर मुझे यह सुनिश्चित करना होगा कि मुझे अच्छी सैलरी या इनकम मिले। और यह भी हो सकता है कि इन स्टेप को आपको कई बार दोहराना पड़े जब तक कि आप किसी ऐसे पॉइंट पर नहीं पहुंच जाते जहां आपको तय करी हुई इनकम ना मिल जाए। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। इमेजिन करें आप किसी नए साथी की तलाश कर रहे हैं, तो आप ऐसा सोच लें कि आपको इसके लिए बहुत लोगों को डेट करना होगा और तब जाकर आप अपनी पसंद के जीवन साथी से मिल पाएंगे, क्योंकि यह संभावना का खेल है। लेकिन जरा रुकिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Manifestation ऐसे काम नहीं करता है। अगर आप इसे जल्दी पाना चाहते हैं तो यहाँ आपको एक ऐसी वास्तविकता बनानी होगी जहाँ आपकी इच्छा पहले से ही आपकी है, मतलब वो सब आपका हो चुका है या मिल गया है जो आपकी इच्छा है। और जब आप ऐसा करेंगे तो आपको कुछ भी ऐसा नहीं करना होगा जैसा हम पहले एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस कर चुके हैं, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है। आपको इस विचार को छोड़ने की ज़रूरत है कि किसी भी चीज़ को प्रकट करने का एकमात्र तरीका वह है जिसके बारे में आप भविष्यवाणी करते हैं कि यह प्रकट होने जा रहा है। आपको यह भूलना होगा कि वहाँ प्रकट होने के लिए आपको कितने कदम उठाने की ज़रूरत है। अपनी इच्छा को सबसे चमत्कारी तरीके से प्रकट होने दें। आपको जो उसके लिए प्रोग्रेसिव स्टेप लेने हैं वो आप लेते रहिए, बट जो आपका माइंड स्टेट है वो आपको इसी तरह का बना के रखना होगा। अब आपको यहाँ यह समझने की आवश्यकता है कि एक दिन या तीन दिन या उससे कम समय में किसी इच्छा को प्रकट करने के लिए कोई वास्तविक समय नहीं है। यह एक भ्रम है, यह वास्तविक नहीं है, क्योंकि हमारा मन समय का निर्माण करता है। और यदि आप समझते हैं कि समय एक भ्रम है तो कुछ भी प्रकट कर सकते हैं आप किसी भी क्षण। तो चलिए वास्तव में इसे करते हैं। आपको सबसे पहले यह कल्पना करनी होगी कि यह पहले से आपका है। क्या आप एक काल्पनिक दृश्य के साथ आ सकते हैं? आपको यह मानकर चलना है कि आपकी इच्छा पहले से ही प्रकट हो चुकी है। तो उदाहरण के लिए मान लें आप प्रमोशन चाहते हैं और प्रमोशन एक नए ऑफिस की कल्पना के साथ आएगा। आप अभी उस ऑफिस में हैं, आपके पास नई डेस्क है और आप अपनी डेस्क पर अपने काम करने के सामान को सजा रहे हैं। और ये तब होगा जब आपकी इच्छा पहले से ही आपकी थी। या मान लें कि आप शादी करना चाहते हैं तो क्या अलग हो सकता है? आप अपने पति या पत्नी के साथ सोफे पर समय को एंजॉय कर रहे हैं। आप ऐसा करके देख सकते हैं। जो भी हो, आप इसमें मानसिक रूप से शामिल हो सकते हैं। वास्तविकता के इस संस्करण को, इस समानता वास्तविकता में जहां आपकी इच्छा पहले से ही आपकी है, और इसे पहले व्यक्ति के दृष्टिकोण से अनुभव करें और अपनी इच्छाओं से जुड़ी संभावनाओं को, भावनाओं को महसूस करें। इसलिए दूसरे शब्दों में उत्साह महसूस करें, खुशी महसूस करें, जो भी हो उसके बारे में राहत महसूस करें। शायद आप जो प्रकट करना चाहते हैं वह यह है कि आप पर बहुत बड़ा कर्ज है और आप चाहते हैं कि यह सब दूर हो जाए, और आप शायद बड़ी और गहरी राहत महसूस करेंगे यदि ऐसा हुआ तो। तो क्या कल्पना कर सकते हैं कि आप उस स्थिति में हैं जहां आपको किसी का कोई पैसा नहीं देना है, आप पर कोई बोझ नहीं है, आप इससे मुक्त हैं। मानसिक रूप से उस स्थिति में पहुंचे और महसूस करें। दृश्यों के साथ एक काल्पनिक दृश्य का निर्माण करें। आप एक वार्तालाप बना सकते हैं जहां आप किसी के साथ फोन पर समाचार साझा कर रहे हैं। अरे आपको याद है यह कितना बड़ा कर्ज था और यह दूर हो गया। क्या यह अद्भुत नहीं है? आप केवल भावना पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं क्योंकि भावना रहस्य है। आपको बस यह जानने की आवश्यकता है कि मैं वह व्यक्ति हूँ जिसने इसे प्राप्त किया है। अब आपको बस एक नई पहचान में कदम रखना है और महसूस करना है। और जब आप इसे कहते हैं या इसके बारे में सोचते हैं तो इसे उस चीज़ होने की भावना के साथ जोड़ते हैं जो मैं शादीशुदा हूँ, मैं करोड़पति हूँ, मैं सक्सेसफुल हूँ। आप अपने आप को दोहराते रहें, इन्हें तोते की तरह रटना नहीं है। आपको भावनाओं में इसे महसूस करना है कि आपकी शादी हो चुकी है, आप आर्थिक रूप से स्वतंत्र हैं। बस मानसिक रूप से हर दिन कुछ मिनटों के लिए दोहराते रहें और भावनाओं को गहराई से महसूस करें। Thank you guys, यहाँ तक साथ देने के लिए आपका धन्यवाद।